नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Ayurved Arogya Aushadhi चैनल के एक और नए एपिसोड में। दोस्तों, दुनिया की सबसे पुरानी चिकित्सा प्रणाली Ayurved में तुलसी एक बहुत ही महत्वपूर्ण जड़ी बूटी है और अब साइंटिफिक रिसर्च भी हमारी पवित्र तुलसी के लाभों की पुष्टि करता है। दोस्तों, तुलसी के पत्ते, तने, फूल, जड़, बीज और यहाँ तक कि पूरे पौधे में औषधीय गुण होते हैं और इसीलिए इसे जड़ी बूटियों की रानी कहा जाता है। तुलसी का उपयोग ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकियल अस्थमा, मलेरिया, दस्त, त्वचा रोगों, गठिया, नेत्र रोगों, बुखार, सांप के काटने और बिच्छू के डंक आदि के उपचार के लिए किया जाता है। तुलसी का पौधा वायुमंडल को भी शुद्ध करता है और ये मच्छरों, मक्खियों और अन्य हानिकारक कीड़ों को भी दूर भगाता है। तुलसी एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग खुशबू और हल्के टेस्ट वाला पौधा होता है और इसे जीवन का अमृत माना जाता है क्योंकि इसके इस्तेमाल से हमारी लाइफ स्पान बढ़ती है और इसीलिए इसे आजकल की संजीवनी बूटी कहा जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि क्यों तुलसी को एक मॉडर्न संजीवनी बूटी कहा जाता है और इसके कौन-कौन से स्वास्थ्य लाभ होते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Ayurved Arogya Aushadhi को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ इसे Subscribe करें और हमारी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों और फैमिली के साथ इसे शेयर और लाइक भी जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, भारत में कॉफी के स्थान पर तुलसी वाली चाय पीना बहुत ही फेमस है। इसके साथ ही आप अच्छी हेल्थ के लिए तुलसी के पत्तों का रस भी ले सकते हैं। पवित्र तुलसी से निकाले गए तेल का उपयोग तरह-तरह के लोशंस, साबुन, परफ्यूम्स, शैम्पूज और कंडीशनर्स बनाने में भी किया जाता है। आप अपने घर में एक अरोमा डिफ्यूजर में भी तुलसी का तेल डाल सकते हैं, जिससे आपका घर तुलसी की शांत खुशबू से भर जाएगा और ऐसा करना आपकी इम्यूनिटी को भी इम्प्रूव करके आपकी श्वास संबंधी समस्याओं को भी दूर करता है। दोस्तों, संस्कृत में तुलसी का अर्थ होता है जिसकी कोई तुलना न हो और जैसा कि हम सब जानते हैं, हिंदू धर्म में हर सुबह और शाम इस पवित्र तुलसी को पूजने की एक परंपरा है। दोस्तों, इंडिया के लगभग हर घर के आंगन में आपको एक तुलसी का पौधा मिल जाएगा और इसके बिना कोई भी घर अधूरा माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि आपके घर में तुलसी का होना नेगेटिव एनर्जी और वाइब्रेशंस को आपके घर में प्रवेश करने से रोकता है। आध्यात्म से जुड़े लोग भी तुलसी की माला पहनते हैं जो कि उन्हें नेगेटिव एनर्जी से बचाने में मदद करता है। हमारे धार्मिक ग्रंथ स्कंद पुराण के अनुसार तुलसी को केवल छूने से ही हम पवित्र हो जाते हैं और तुलसी के पौधे में पानी डालने से मृत्यु और असुरक्षा का भय भी दूर होता है। तुलसी की अद्भुत कहानी। दोस्तों, कुछ लोग मानते हैं कि जब एक बार भगवान कृष्ण को सोने में तोलने की कोशिश की गई तब सत्यभामा के सभी आभूषण भी उनकी बराबरी नहीं कर पाए, लेकिन रुक्मिणी द्वारा तराजू में बस एक तुलसी के पत्ते के रखने से ही दोनों तरफ का वजन बराबर हो गया। दोस्तों, इससे तुलसी के मूल्य का भी पता चलता है। वहीं कुछ लोगों का ऐसा भी मानना है कि तुलसी भगवान विष्णु को बहुत प्रिय है और इसीलिए हर साल कार्तिक मास के ग्यारहवें दिन भगवान विष्णु के पवित्र शालिग्राम लिंग से तुलसी का विवाह किया जाता है। और दोस्तों, तुलसी विवाह नाम के इस अनुष्ठान से ही पूरे भारत में वार्षिक विवाह के मौसम की शुरुआत होती है। तुलसी के प्रकार। दोस्तों, तुलसी का साइंटिफिक नाम ओसिमम सैंक्टम है जिसे इंग्लिश में Holy Basil कहा जाता है। तुलसी को मंजरी, कृष्णा तुलसी, त्रितत्वु और वृंदा देवी या वृंदावन की देवी भी कहा जाता है। चलिए अब हम तीन मुख्य प्रकार की तुलसियों के बारे में जानते हैं। पहला, डार्क रामा तुलसी। इसे ग्रीन लीफ तुलसी के नाम से भी जाना जाता है। ये हरे रंग की तुलसी होती है जिसके फूल हल्के बैंगनी रंग के होते हैं। ये तुलसी सुगंधित लौंग जैसी खुशबू वाली होती है जो कि इसमें यूजिनॉल होने के कारण आती है। यूजिनॉल लौंग में पाए जाने वाला मेन केमिकल कंपाउंड होता है। इसका स्वाद मधुर होता है। दूसरा, लाइट कृष्णा तुलसी। दोस्तों, इसे श्याम तुलसी या पर्पल लीफ तुलसी के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इसके पत्ते बैंगनी रंग के होते हैं। इसकी खुशबू भी लौंग जैसी और स्वाद थोड़ा तीखा होता है। तीसरा, वन तुलसी। दोस्तों, इसे जंगल तुलसी या वाइल्ड लीफ तुलसी भी कहा जाता है। इसके पत्तों का रंग ब्राइट और लाइट ग्रीन होता है। ये पौधा ज्यादातर एशिया और नॉर्थ ईस्ट अफ्रीका के जंगलों में पाया जाता है। इसकी खुशबू और स्वाद दोनों ही हल्का खट्टापन लिए हुए होते हैं। तुलसी के पोषक तत्व। दोस्तों, तुलसी बहुत सारे पोषक तत्वों से भरपूर होती है। एक चौथाई कप या लगभग 6 ग्राम ताज़ा पवित्र तुलसी के पत्तों में vitamin A, C, K, calcium, sodium, manganese, iron, zinc, chlorophyll, zero cholesterol, बस एक कैलोरी और पॉइंट टू ग्राम्स कार्बोहाइड्रेट होता है। तुलसी की स्टैंडर्ड खुराक। दोस्तों, अगर आपकी हेल्थ नॉर्मल है तो आप अधिकांश बीमारियों में 3 ग्राम से लेकर मैक्सिमम 20 ग्राम तक तुलसी हर रोज ले सकते हैं, जो कि आपके स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होता है। लेकिन इससे ज्यादा खुराक हानिकारक हो सकती है और ऐसा हमेशा एक डॉक्टर या एक्सपर्ट की सलाह पर ही करना चाहिए। चलिए दोस्तों, अब हम तुलसी से होने वाले कुछ स्वास्थ्य लाभों के बारे में भी जानते हैं। दोस्तों, तुलसी एक डिटॉक्सिफाइंग एजेंट होता है जिसमें anti inflammatory, antibiotic, antibacterial और एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं। तुलसी एक बहुत ही अच्छा अडेप्टोजन होता है जो हमारे तनाव को कम करके हमारी इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। श्वास संबंधी विकारों के लिए भी तुलसी एक रामबाण औषधि होती है। तुलसी के पत्तों के साथ शहद लेने से गले की खराश दूर होती है। कान दर्द होने पर तुलसी के ताजे रस की कुछ बूंदें प्रभावित कान में डालने से राहत मिलती है। तुलसी का रस शहद के साथ लेने से हिचकी भी दूर होती है। तुलसी का उपयोग एक कीटाणुनाशक, बैक्टीरिया नाशक और दुर्गंध और सूजन को दूर करने वाले के रूप में भी किया जाता है। तुलसी के तेल का उपयोग एक दर्द निवारक के रूप में भी किया जाता है। तुलसी डायबिटीज से बचाने और कैंसर से लड़ने में भी मदद करता है। तुलसी बुखार और सिर दर्द से भी राहत दिलाता है। पुराने और लंबे सिर दर्द को ठीक करने के लिए तुलसी के तेल की दो बूंदें नाक में डालने से राहत मिलती है। दोस्तों, तुलसी विटामिन के का एक अच्छा सोर्स होता है जो कि एक फैट सोल्यूबल विटामिन होता है और जो हमारी हड्डियों और हार्ट की हेल्थ में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तुलसी अपच, हिस्टीरिया और अनिद्रा आदि रोगों के इलाज में भी बहुत प्रभावी होता है। और दोस्तों, लगभग सभी आयुर्वेदिक सिरप्स में तुलसी एक इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट या घटक होता है जो कि ब्रोंकाइटिस को कम करने में मदद करता है। दोस्तों, अब जब हमने तुलसी के औषधीय गुणों के बारे में जान लिया है तो चलिए अब हम इस गुणकारी तुलसी के कुछ घरेलू उपचारों के बारे में जानते हैं जो हजारों वर्षों से उपयोग किए जाते हैं।
घावों को ठीक करने के लिए दोस्तों, तुलसी के पत्तों में एंटीसेप्टिक गुण होते हैं और इसीलिए इनका उपयोग कटने और अल्सर्स के उपचार में किया जाता है। ताज़ा तुलसी के पत्तों के रस में नारियल या बादाम का तेल मिलाकर इस मिश्रण को दिन में दो से तीन बार प्रभावित जगह पर लगाने से ब्लीडिंग बंद हो जाती है और घाव जल्दी भर जाता है। कीड़े के काटने पर भी इसे लगाने से आपको तुरंत दर्द से राहत मिलती है। वजन घटाने के लिए दोस्तों, ताज़ा दही और ताज़ा तुलसी के पत्तों का पेस्ट बनाकर दिन में एक बार लेने से ये वजन कम करने में भी मदद करता है। ये नई रक्त कोशिकाओं या ब्लड सेल्स के निर्माण और ऊर्जा के स्तर को बढ़ाने में भी मदद करता है। तेज बुखार के लिए आधा लीटर पानी में 15 से 20 तुलसी के पत्ते और एक चौथाई टीस्पून इलायची पाउडर उबालकर एक काढ़ा तैयार करें। इसके ठंडा होने पर इसमें थोड़ा सा गुड़ मिलाएं और दिन में दो से तीन बार पिएं। किडनी स्टोन्स के लिए दोस्तों, तुलसी एक बेहतरीन डिटॉक्सिफाइंग एजेंट होता है जो कि हमारे शरीर में यूरिक एसिड के स्तर को कम करने में मदद करता है और गुर्दे की पथरी को तोड़ता है। इसके लिए आप 20 से 25 तुलसी के पत्तों को दो से तीन घंटों के लिए दो कप पानी में भिगोकर रखें, फिर इसे पानी के साथ उबालें और ठंडा कर लें। अब इसमें थोड़ी सी अदरक और शहद मिलाएं और इसे पिएं। ऐसा आप नियमित रूप से करें। हृदय रोगों के लिए तुलसी में यूजिनॉल नाम का एक इम्पॉर्टेंट एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि शरीर में ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है, जिससे कि हार्ट अटैक का खतरा कम हो जाता है। इसके लिए आप तुलसी के कुछ पत्तों को चबाकर खा सकते हैं या तुलसी की चाय बनाकर पी सकते हैं। तुलसी की चाय बनाने के लिए आप 10 से 12 ताज़े तुलसी के पत्तों को एक कप पानी में 10 मिनट तक उबालें, फिर इसे छान लें और इसमें एक से दो चम्मच नींबू का रस डालें। इसे अच्छी तरह से मिलाएं और चाय की तरह पिएं। माइंड पावर के लिए दोस्तों, तुलसी के पत्ते हमारे नर्वस सिस्टम के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं और हमारी मेमोरी बढ़ाने में भी मदद करते हैं। माइंड पावर बढ़ाने के लिए आप रोजाना तुलसी के पाँच पत्तों का पानी के साथ सेवन करें। गोरापन बढ़ाने के लिए दोस्तों, इसके लिए आप तुलसी के पत्तों को पीसकर दूध में मिलाकर एक गाढ़ा पेस्ट बना लें, फिर इस पेस्ट को अपने चेहरे पर लगाएं और 15 से 20 मिनट के लिए लगा रहने दें। फिर इसे ठंडे पानी से धो लें। एक से दो महीनों में अंतर देखने के लिए आप सप्ताह में दो से तीन बार इस फेस पैक का उपयोग करें। पिंपल के दाग धब्बों के लिए दोस्तों, मुहासों के निशान को दूर करने के लिए तुलसी बहुत इफेक्टिव होता है। इसके लिए आप बस तुलसी के पत्तों और संतरे के छिलकों के पाउडर का पेस्ट बना लें, फिर इस पेस्ट को अपने फेस पर अप्लाई करें और 10 से 15 मिनट के लिए लगा रहने दें। अगर आपको संतरे के छिलके का पाउडर ना मिले तो इसके बदले चंदन पाउडर भी उतना ही प्रभावी होता है। सफेद बालों के लिए दोस्तों, बालों के समय से पहले सफेद होने पर आंवला और तुलसी वाला हेयर पैक बहुत ही इफेक्टिव होता है। इसके लिए आप तुलसी के पत्तों का पाउडर और आंवला पाउडर को पानी में मिलाकर एक पेस्ट बना लें, फिर इस पेस्ट को अपने बालों में मेहंदी की तरह लगाएं और दो से तीन घंटों के बाद किसी भी माइल्ड हर्बल शैम्पू से धो लें। डैंड्रफ और ड्राई स्कैल्प के लिए इसके लिए आप तुलसी के तेल को किसी भी रेगुलर हेयर ऑयल जैसे कि बादाम या नारियल के तेल में मिलाएं और इसे अपने स्कैल्प पर अच्छी तरह से मालिश करते हुए लगाएं। ये ब्लड सर्कुलेशन में सुधार करता है और सिर की खुजली और रूसी को भी कम करता है। इससे हेयर ग्रोथ भी बढ़ता है।
आंखों के लिए दोस्तों, तुलसी कंप्लीट आई हेल्थ और रतौंधी या नाइट ब्लाइंडनेस के लिए भी बहुत अच्छा होता है। रतौंधी होने पर आप तुलसी के रस की एक से दो बूंद अपनी आंखों में डालें। ये आंखों का पीलापन, आंखों की जलन और लालिमा को दूर करता है। तुलसी का अर्क रेडिएशन पॉइजनिंग और मोतियाबिंद को भी कुछ हद तक ठीक करने में मदद करता है। धूम्रपान के लिए दोस्तों, अगर आप स्मोकिंग की लत से छुटकारा पाने में असमर्थ हैं तो आपके लिए तुलसी एक बहुत ही इफेक्टिव नुस्खा है। तुलसी में एंटी स्ट्रेस एजेंट या अडेप्टोजन होना मेंटल टेंशन और स्ट्रेस को कम करता है। जब भी आपको स्मोकिंग करने की तलब हो तो आप तुलसी के कुछ पत्तों को चबाएं। जैसे ही आपके मुंह में तुलसी की सुगंध फैलती है, आपकी स्मोक करने की इच्छा मर जाती है। इस उपाय को कुछ दिनों के लिए ही करने से आप हमेशा के लिए धूम्रपान को अलविदा कह सकते हैं। चिकनगुनिया की रोकथाम के लिए चिकनगुनिया होने पर तुलसी का काढ़ा बहुत इफेक्टिव होता है। इस काढ़े को आप तुलसी के पत्तों, गुड़ और पानी के साथ तैयार करें और इसे हर सुबह और पूरे दिन पिएं। खांसी और जुकाम के लिए दोस्तों, बच्चों को होने वाली खांसी, सर्दी, दस्त, उल्टी आदि के लिए तुलसी बहुत प्रभावी होता है। तुलसी और अदरक वाली चाय खांसी और जुकाम के लिए एक बहुत ही लोकप्रिय उपचार है। इस चाय को बनाने के लिए आप 10 से 12 तुलसी के पत्ते, एक चौथाई टीस्पून कटी हुई अदरक और एक चौथाई टीस्पून इलायची पाउडर को दो कप पानी में 10 मिनट तक उबालें, फिर इसे छान लें और शहद और नींबू की कुछ बूंदें डालकर पिएं। पुरुषों के प्रजनन स्वास्थ्य के लिए दोस्तों, तुलसी के बीज पुरुषों में कमजोरी और बांझपन के साथ साथ अन्य यौन विकारों के इलाज में बहुत प्रभावी होते हैं। मुंह के स्वास्थ्य के लिए दोस्तों, तुलसी मुंह की बदबू, पायरिया और अन्य मसूड़ों की समस्याओं के लिए बहुत अच्छा होता है। तुलसी एक बहुत ही अच्छा माउथ फ्रेशनर और ओरल डिसइंफेक्टेंट भी होता है जो मसूड़ों को मजबूत बनाता है। आप तुलसी के पत्तों को सुखाकर उनका पाउडर बना लें और अपने दांतों को ब्रश करने के लिए इस पाउडर का यूज करें। एक नेचुरल टूथपेस्ट बनाने के लिए आप इस पाउडर को सरसों के तेल में मिला सकते हैं। मुंह के छाले होने पर तुलसी के पत्तों को चबाना भी फायदेमंद होता है। नियमित रूप से पानी में तुलसी का रस, हल्दी और सेंधा नमक मिलाकर गरारे करने से सभी तरह के मौखिक और गले के इन्फेक्शंस ठीक हो जाते हैं। ये आपको बैक्टीरिया और जर्म्स से भी बचाता है जो मुंह के रोगों का मुख्य कारण होते हैं। पाचन के लिए दोस्तों, तुलसी पाचन और पेट की बीमारियों जैसे कि पेट में ऐंठन और दर्द के लिए भी बहुत अच्छा होता है। पेट दर्द से तुरंत राहत पाने के लिए आप एक टीस्पून अदरक के रस में एक टीस्पून तुलसी का रस मिलाकर इसका सेवन करें। तुलसी वाली चाय कब्ज, अपच, बवासीर, एसिडिटी, मासिक धर्म में होने वाले दर्द आदि के लिए भी बहुत इफेक्टिव होता है। डेंगू के बुखार के लिए दोस्तों, तुलसी के पत्तों को दो ग्राम काली मिर्च पाउडर डालकर उबालकर पीने से डेंगू के बुखार में राहत मिलती है। ये चाय आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाता है और इसके एंटीबैक्टीरियल तत्व आपको डेंगू से उबरने में मदद करते हैं।
अस्थमा के लिए दोस्तों, तुलसी हर तरह के श्वास विकारों जैसे कि सर्दी, खांसी, इन्फ्लुएंजा, अस्थमा और ब्रोंकाइटिस आदि में बहुत प्रभावी होता है। इसके लिए आप तुलसी के पत्तों, अदरक और शहद का काढ़ा बनाकर दिन में दो बार यूज करें। लिवर हेल्थ के लिए दोस्तों, तुलसी हमारी बॉडी में एंजाइम्स के रिप्रोडक्शन या उनके बढ़ने में मदद करता है, जिससे हमारी बॉडी के डिटॉक्सिफिकेशन और एंटीऑक्सीडेंट के प्रोडक्शन में मदद मिलती है। ये लिवर की चर्बी को कम करता है और non alcoholic fatty liver disease की बीमारी को भी रोकता है। अनीमिया के लिए दोस्तों, तुलसी ब्लड में आरबीसी काउंट और हीमोग्लोबिन के स्तर को बढ़ाता है, जो अनीमिया को ठीक करता है। दोस्तों, अब जब हमने तुलसी के अनगिनत लाभों को जान लिया है तो चलिए अब हम तुलसी के कुछ साइड इफेक्ट्स को भी जान लेते हैं। दोस्तों, सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि तुलसी रक्त के थक्के या ब्लड क्लॉटिंग के टाइम को धीमा करता है, इसीलिए क्लॉटिंग डिसऑर्डर से पीड़ित लोगों को इसके इस्तेमाल से बचना चाहिए। इसके अलावा हार्ट पेशेंट्स जो ब्लड थिनर्स जैसे कि एस्पिरिन, क्लोपिडोग्रेल, वॉरफरिन आदि पर हैं, उन्हें भी इसका कम उपयोग करना चाहिए। अगर आपको कोई सर्जरी करवानी है तो आप सर्जरी से पहले तुलसी का सेवन बंद कर दें। दूसरा, तुलसी को दूध में मिक्स करने से बचें। तीसरा, तुलसी और गर्म शहद का एक साथ सेवन ना करें। चौथा, डायबिटीज के पेशेंट्स जो कि शुगर को कम करने की दवाई लेते हैं, उनमें भी तुलसी या तुलसी की चाय का अधिक सेवन करना उनके ब्लड शुगर लेवल को बहुत ही नीचे ले जा सकता है। पांचवा, प्रेगनेंसी के फर्स्ट ट्राइमेस्टर में अधिक तुलसी लेने पर गर्भाशय का संकुचन या यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शंस और ब्लीडिंग हो सकते हैं, इसीलिए इस टाइम पर इसे नहीं लेना चाहिए। स्तनपान के समय भी तुलसी का सीमित सेवन ही करें। छठा, तुलसी और अदरक वाली चाय का अत्यधिक सेवन करने से बचें, क्योंकि इससे हार्ट बर्न, एसिडिटी और पेट में दर्द हो सकते हैं। दोस्तों, आशा है कि आज के इस वीडियो के जरिए आपको इस बहुमूल्य तुलसी के कई इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने को मिले होंगे और आप इस पवित्र तुलसी को अपने जीवन में जरूर शामिल करने की कोशिश करेंगे। और हम आशा करते हैं कि हमारी टीम द्वारा बनाया गया ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियोस देखते रहने के लिए इसे लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Ayurved Arogya Aushadhi को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज इसे Subscribe भी जरूर करें। Ayurved Arogya Aushadhi चैनल से जुड़े रहने के लिए आपका धन्यवाद।